हेलो एवरीवन, तो NPCIL की तरफ से एक और वैकेंसी निकल कर आई है। अभी कुछ टाइम पहले ही NPCIL ने नरोरा की तरफ से एक वैकेंसी निकाली थी, जिसमें जो पद हैं वो बहुत ही कम थे, लेकिन इस बार रावतभाटा राजस्थान की तरफ से वैकेंसी आई है और काफ़ी अच्छे पद हैं। यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट डेट्स को यहाँ पर देख लेते हैं। ऑनलाइन आवेदन करने की प्रारंभिक तिथि जो है वो 22 अगस्त से स्टार्ट हो गई है 10 बजे से, और अंतिम तिथि यहाँ पर 11 सितंबर तक होंगे। आपके जो आवेदन की तिथि है वो 22 अगस्त से स्टार्ट हो गए हैं, आवेदन स्टार्ट हो गए हैं, और जो अंतिम तिथि है यानी कि आप कब तक फॉर्म भर पाएंगे, 11 सितंबर तक फॉर्म भर पाएंगे। अब यहाँ पर दो पोस्ट पर यानी कि दो कैटेगरी में वैकेंसी निकाली गई है। अब एक कैटेगरी तो आईटीआई वालों के लिए है और दूसरी जो कैटेगरी है अगर आप टेंथ प्लस टू किए हैं, यानी कि अगर आपकी आईटीआई वो उन ट्रेड में नहीं है, तो अगर आपने टेंथ प्लस टू किया है तब भी आप इस वैकेंसी में अप्लाई कर पाएंगे। तो ये जो प्रचालक है, ऑपरेटर की जो वैकेंसी है, इसमें जो टोटल पद है एक सौ बावन है, काफ़ी अच्छे पद हैं पिछली वैकेंसी के मुकाबले। और कैटेगरी वाइज भी यहाँ पर S C, S T, O B C, E W S, general, इन सब के लिए, पी डब्ल्यू डी के लिए यहाँ पर जो कैटेगरी वाइज सीटें हैं उनको डिवाइड करके रखा है। ऑपरेटर में एक सौ बावन में यहाँ पर देखिए टेंथ प्लस टू है, ठीक है, टेंथ प्लस टू इसके लिए क्वालिफिकेशन है और इसके लिए आईटीआई है। अब आईटीआई के लिए कौन-कौन सी ट्रेड होगी ये आपको हम अभी बताएंगे। तो ये कैटेगरी वाइज है, आप लोग देख सकते हैं टोटल एक सौ बावन है, यहाँ पर एक तिरपन है, ठीक है, एक्स्ट्रा पीडब्ल्यूडी के लिए। और यहाँ पर मेंटेनर, मेंटेनर आईटीआई के लिए जो है वो मेंटेनर के उसमें निकाली गई है वैकेंसी, जिसके हैं एक सौ छब्बीस, टोटल एक सौ छब्बीस यहाँ पर पूरी वैकेंसी निकाली गई है। टोटल दो सौ उन्यासी पदों पर भर्ती ये निकाली गई है NPCIL की तरफ से। अब बात कर लेते हैं कि आईटीआई की जो ट्रेड है वो कौन-कौन सी हैं। तो आईटीआई की ट्रेड है electrician, fitter, electronics, instrumentation, machinist, turner, welder, ठीक है। तो ये है हमारी मेंटेनर की कैटेगरी में, ठीक है, ऑपरेटर नहीं, मेंटेनर की कैटेगरी में electrician, fitter, electronics, instrumentation, machinist, turner, welder, ये कुछ ट्रेड यहाँ पर दी गई हैं। यही ट्रेड यहाँ पर एलिजिबल है और कोई भी ट्रेड एलिजिबल नहीं है, ठीक है। कैटेगरी वाइज हर एक ट्रेड को कैटेगरी वाइज डिवाइड कर दिया गया है कि इलेक्ट्रीशियन में छब्बीस हैं तो एससी की चार होगी, एसटी की तीन होंगी, ओबीसी की पाँच, ईडब्ल्यूएस की तीन और जनरल की ग्यारह और पीडब्ल्यूडी की एक। तो इस तरीके से आपकी इलेक्ट्रीशियन डिवाइडेड है। आप और भी ट्रेड को देख सकते हैं कैटेगरी वाइज।
क्वालिफिकेशन का अब आपको मैं चार्ट दिखाती हूँ कि क्वालिफिकेशन ऑपरेटर के लिए क्या मांग रहा है। आप कहेंगे कि कोपा की कभी वैकेंसी नहीं आती या फिर जो भी ट्रेड यहाँ पर दी गई हैं उसके अलावा जो स्टूडेंट देख रहे होंगे कि हमारी ट्रेड यहाँ पर नहीं है तो क्या करें, तो आप ऑपरेटर में, ऑपरेटर की कैटेगरी में जा सकते हैं, इसमें आप अप्लाई कर सकते हैं। टेंथ प्लस टू यहाँ पर क्वालिफिकेशन है आपकी मांगी गई है, ठीक है। टेंथ प्लस टू यहाँ पर ज़्यादा कुछ बड़ी बात नहीं है, टेंथ प्लस टू सभी ने की होगी, लेकिन पीसीएम के साथ आपने की हो, बस यही बड़ी बात है। बायोलॉजी यानी कि आपने मैथ से किया हो, बायोलॉजी से आपने टेंथ प्लस टू या फिर आर्ट साइड से ना किया हो। पीसीएम फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ आपके लिए होनी चाहिए ऑपरेटर के लिए। और मेंटेनर के लिए तो वही है टेंथ प्लस आईटीआई जो ट्रेड आपने देख ली है ऊपर। अब बात करते हैं किस चीज़ की, आपके ऊंचाई और वजन के लिए। प्रचालक, ऑपरेटर और मेंटेनर दोनों के लिए एक ही चीज़ है। मिनिमम हाइट 160 सेंटीमीटर और मिनिमम वेट 45 किलोग्राम, 45.5 यानी कि साढ़े पैंतालीस किलो से कम नहीं होनी चाहिए और, और 160 सेंटीमीटर से आपकी जो लंबाई है वो नहीं होनी चाहिए कम, ठीक है। और आपको यहाँ पर कुछ चीज़ें और देखने को मिल जाएंगी। प्रशिक्षण के प्रथम वर्ष यानी कि आप जब आपका ट्रेनिंग चल रहा होगा तब आपके पहले वर्ष में आपको बीस हज़ार प्रति माह मिलेगा, उसके दूसरे वर्ष में आपका बाईस हज़ार। इस तरीके से आप पूरा नोटिफिकेशन पढ़ सकते हो। कैसे क्या होगा इसको मैं आपको बहुत ही अच्छे तरीके से बताती हूँ। आपको क्या करना है, आपको अपने गूगल पे जाना है या फिर क्रोम पर जाना है, जस्ट सरकारी रिजल्ट क्लिक करना है। सरकारी रिजल्ट क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पर NPCIL यहाँ पर दिख रहा है, NPCIL stipendiary training online form, इस पर आप क्लिक करेंगे तो आपको कुछ ऐसा पेज देखने को मिल जाएगा। इसमें बहुत ही क्लियर मैसेज में लिखा है कि क्या क्या यहाँ पर क्वालिफिकेशन है। 22 तारीख से आपके जो फॉर्म है वो स्टार्ट हो गए हैं। एप्लीकेशन की फ़ीस यहाँ पर जनरल, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस के लिए सौ रुपये, बाकी SC, ST, PH, all category female सभी कैटेगरी के लोगों को यहाँ पर कोई भी फीस नहीं देनी होगी। तो अगर आप एलिजिबल हैं तो ज़रूर अप्लाई कीजिएगा। मिनिमम एज 18 साल है, मैक्सिमम 24 साल है, राइट। सरकारी रिजल्ट पर जाके नीचे जाएंगे तो आपको यहाँ पर आपकी आईटीआई ट्रेड भी दिख जाएगी। टोटल छः आईटीआई ट्रेड्स हैं। बाकी अगर आपकी आईटीआई ट्रेड इसमें नहीं है, अगर आपने टेंथ प्लस टू किया है, पीसीएम से किया है, तो यहाँ पर आप फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। नीचे सबसे नीचे आएंगे तो यहाँ पर अप्लाई ऑनलाइन क्लिक here पे करेंगे क्लिक तो आप सीधे अपना फॉर्म भर सकते हैं। डाउनलोड नोटिफिकेशन डाउनलोड करना है तो यहाँ पर आप जाकर नोटिफिकेशन डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। बाकी पूरी जानकारी आपको डिटेल में मिल जाएगी, आप पूरा का पूरा नोटिफिकेशन डाउनलोड कर सकते हैं। हिंदी में दिया गया है, आसानी से आप समझ सकते हो। बस जो हाईलाइटेड जानकारी थी, कितनी एज है, कब से फॉर्म स्टार्ट हो रहे हैं, ये सारी चीज़ें आपको बता दी हैं। ट्रेड को लेके ज़्यादा आपको टेंशन हो रही थी कि हमारी ट्रेड नहीं है तो क्या करें, तो आप टेंथ प्लस टू यानी कि ऑपरेटर की कैटेगरी में जा सकते हैं। ऑपरेटर की कैटेगरी भी काफ़ी अच्छे पदों पर निकाली गई है। टेंथ प्लस टू है, पीसीएम से आपकी होनी चाहिए फिफ्टी परसेंट मिनिमम मार्क्स के साथ। I hope आपको ये जो वैकेंसी है NPCIL बहुत ही बढ़िया है। हर चीज़ आपको हर एक सुविधा दी जाती है। मोबाइल रिचार्ज, आपका टीवी रिचार्ज, आपका किराया, आपके आने जाने का खर्चा, हर एक चीज़ यहाँ पर दी जाती है। फैमिली के लिए बहुत ही बढ़िया है। आगे चल के आपको इसमें बहुत ही ज़्यादा सुविधा मिलने वाली है। काफ़ी इस बार ना NPCIL ने काफ़ी अच्छी पोस्ट पर वैकेंसी निकाली है, तो डेफिनेटली आप इसमें अप्लाई करें।